कानपुर में साबरमती एक्सप्रेस के 22 डब्बे पटरी से उतर गए हैं, जिसके बाद रेल रूट पर यातायात प्रभावित हुआ है। बताया जा रहा है कि कानपुर सेंट्रल और भीमसेन स्टेशन के बीच यह हादसा हुआ। इस दौरान Sabarmati Express Train संख्या 19,168 भीमसेन स्टेशन के बीच एक ब्लॉक सेक्शन में पटरी से उतर गई। जैसे ही घटना की जानकारी आला अधिकारियों को हुई, अधिकारियों के हाथ पांव फूल गए। फिर आनन फानन में यात्रियों को कानपुर ले जाने के लिए प्रशासन ने फौरन बसों का इंतजाम किया गया।
देखिए, ये Sabarmati Express है, Sabarmati Express है और ये कानपुर की तरफ से झांसी की ओर जा रही थी और यहाँ पे डीरेल हुई। लगभग 22 कोच इसके पटरी से उतरे हैं, बट कोई कैजुअल्टी नहीं है और कोई गंभीर रूप से घायल भी नहीं है। बहुत ही माइनर खरोच वगैरह कुछ यात्रियों को आई हैं। बाकी एम्बुलेंसेज हमारी यहाँ पे हैं, हम लोग बसेज मंगवा रहे हैं ताकि जो यात्रीगण यहाँ पे हैं उनको रेलवे स्टेशन और बस स्टेशन या उनके गंतव्य तक छोड़ा जा सके।
और हमारा जो सबसे पहला काम था कि हम जो पैसेंजर्स उस ट्रेन के थे उनको यहाँ से उनके गंतव्य के लिए पहुँचाएँ, तो वो काम हमने पूरा कर लिया है। हमने करीब कुछ बसेस की यहाँ व्यवस्था की थी और एक हम रेक भी लेके आए थे कानपुर से। हमने सारे पैसेंजर्स इस साइड से क्लियर करके चले गए हैं। वो कानपुर जाके उनकी ट्रेन भी वहाँ से चली गई है। तो पैसेंजर को तो हमने एक तरीके से उनके गंतव्य स्थान में पहुँचने के लिए ट्रेन से रवाना कर दिया है। अब हम सब लोग यहाँ पर जो रेलवे की टीम यहाँ पर आई हुई है, बाकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के भी लोग हैं, हम रिस्टोरेशन का काम प्रारंभ कर रहे हैं। इसका एग्जामिनेशन कर लिया है।
वहीं इस हादसे के बाद ये सवाल उठने लगे हैं कि ये दुर्घटना है या कुछ और। दरअसल ऐसा इसलिए क्योंकि खुफिया एजेंसियों को इस बार गहरी साजिश की बू आ रही है। हालांकि शुरुआती जानकारी के मुताबिक साबरमती ट्रेन के ड्राइवर ने बड़ा बोल्डर इंजन से टकराने की बात कही है, जिससे इंजन का कैटल गार्ड बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है और ये हादसा पेश आया। हादसे के बाद नॉर्दर्न रेलवे ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इस हादसे के बाद हावड़ा दिल्ली रूट पर कई ट्रेनों के समय में बदलाव किया गया है। अगर बात रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव की करें तो उन्होंने अपने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, Sabarmati Express वाराणसी से अहमदाबाद का इंजन आज सुबह दो बजकर पैंतीस मिनट पर कानपुर के पास ट्रैक पर रखी किसी चीज से टकराकर पटरी से उतर गया। तीव्र प्रहार के कुछ गहरे निशान देखे गए हैं। आईबी और यूपी पुलिस भी जांच कर रही है। यात्रियों या रेल कर्मियों को चोट नहीं आई है। यात्रियों की आगे की यात्रा के लिए दूसरी ट्रेन का इंतजाम किया गया है।
वहीं इस दुर्घटना की वजह से कुछ ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है। सात ट्रेनों के रूट डाइवर्ट किए गए हैं। वहीं कुछ ट्रेनें ऐसी हैं जिनके समय में बदलाव किया गया है। इटावा से ग्वालियर जाने वाली मेमू पैसेंजर ट्रेन को आज रद्द किया गया है। राहत की बात यह है कि कोई घायल नहीं हुआ, लेकिन अब इस हादसे की जांच आईबी और खुद यूपी पुलिस कर रही है। बताया जा रहा है कि इस घटना के पीछे किसी बड़ी साजिश हो सकती है। हालांकि जांच के बाद सब कुछ साफ हो पाएगा। Punjab Kesari टीवी के लिए कानपुर से प्रांजुल मिश्रा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।